सरकारी एजेंसी नाफेड ने पहली बार सरकारी सब्सिडी वाले अनाज को प्राइवेट रिटेलर के जरिए उपभोक्ताओं को उपलब्ध कराया है। इसके लिए रिलायंस रिटेल और बिग बास्केट प्लेटफॉर्म पर भारत दाल ब्रांड के तहत सब्सिडी वाली दाल की बिक्री शुरू भी कर दी गई है। भारत चना दाल इन रिटेलर द्वारा बेची जाने वाली सबसे कम कीमत वाली दाल से भी 40 परसेंट से अधिक सस्ती है। जल्द ही प्राइवेट रिटेलर के जरिए भारत आटा की बिक्री शुरू करने की भी योजना है। देश की सबसे बड़ी retail company Reliance retail Bharat और एशिया के सबसे बड़े रईस मुकेश अंबानी की कंपनी है, जबकि बिग बास्केट का मालिकाना हक टाटा डिजिटल के पास है। नाफेड के अधिकारियों ने बताया कि रिलायंस ने अक्टूबर के अंत से भारत दाल की बिक्री शुरू कर दी, जिसे अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। सूत्रों ने कहा कि रिलायंस के कुछ स्टोर पर भारत दाल की बिक्री वहां होने वाली चना दाल की कुल बिक्री का करीब 50 परसेंट है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक सब्सिडी वाली चना दाल के कारण स्टोर पर मौजूद प्राइवेट लेबल वाली दाल की बिक्री में दिक्कत आ रही है, लेकिन सरकारी दबाव के कारण निजी रिटेलर भारत दाल बेचने पर सहमत हो गए हैं। भारत चना दाल की बिक्री उत्तर और पश्चिम भारत में ज्यादा हो रही है, जहां नेफेड भारत दाल को प्रोसेस्ड करवा रहा है। सूत्रों ने बताया कि भारत दाल और प्राइवेट लेबल दाल की गुणवत्ता में ज्यादा अंतर नहीं है, क्योंकि दोनों को नाफेड से चना मिलता है। नाफेड भारत की एकमात्र एजेंसी है जिसके पास चने का स्टॉक है। Bureau report, market times TV.